Study with N C E R T में आपका स्वागत है। आज हम लोग सातवां चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम है our country India. मतलब अपने देश के बारे में पढ़ेंगे कि ये कहाँ लोकेटेड है, कितना एरिया है, कितना बड़ा है और इसके कुछ फिजिकल जो लैंडफॉर्म्स हैं उसके बारे में भी पढ़ेंगे, इसके स्टेट्स कितने हैं, ये सब चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। और मैं पहले बता दूं कि चैप्टर टू और चैप्टर फाइव के जो वीडियोज़ हैं जो ऊपर आई पे क्लिक करके आप देख सकते हैं, उन्हें देख ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि उससे कुछ रिलेटेड ये चैप्टर है। तो चलिए चैप्टर को शुरू करते हैं। पहला टर्म आता है कि पेनिनसुला। पेनिनसुला का मतलब होता है, जैसे हम लोगों ने पढ़ा था कि आइलैंड, आइलैंड ऐसे लैंड मासेस होते हैं जिसके चारों तरफ से वाटर हो, और पेनिनसुला उसे कहा जाता है कि जिसके तीन तरफ से वाटर हो। अब जैसे कि इंडिया का साउथर्न पार्ट आप देख सकते हैं इस इमेज में कि तीन तरफ से वाटर से घिरा हुआ है, इसलिए इसे पेनिनसुला कहा जाएगा। उसके बाद आ जाइए अपने देश के इस मैप को देखिए तो अपने देश का ऊपर वाला जो पोर्शन है, मतलब कि नॉर्थर्न पार्ट, ये नॉर्थर्न पार्ट हिमालय से घिरा हुआ है, ठीक है। मतलब ऊपर से यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा हिमालयन रेंजेस पाए जाते हैं। हिमालय एक माउंटेन है। उसके बाद पश्चिमी पार्ट में देख सकते हैं ये पाकिस्तान है, और फिर इसके नीचे जो ये सी दिख रहा है इसे अरबियन सी नाम है इसका। और फिर पूर्वी पार्ट में देख सकते हैं, ईस्टर्न पार्ट में बे ऑफ बंगाल मिलता है, ये भी एक सी है, ठीक है। और ये छोटा सा जो दिख रहा है ये ईस्ट पाकिस्तान पहले हुआ करता था, जो कि अब बांग्लादेश है। और फिर साउथ पार्ट में देखिए ये इंडियन ओशियन है, ठीक है। उसके बाद इसका एरिया जो पूरा का एरिया जो है ये three point two eight million square kilometre है। मतलब मिलियन का मतलब होता है दस लाख, ठीक है। तो मतलब कि बत्तीस लाख के आसपास है। ये अप्रॉक्स यहाँ वैल्यू दिया गया है, एक्यूरेट जो है कुछ ज़्यादा ही है। उसके बाद आप ऊपर से नीचे तक का पूरा डिस्टेंस देखें, जैसे कि केप ऑफ कन्याकुमारी से लेकर ऊपर जम्मू कश्मीर तक, तो लगभग बत्तीस सौ किलोमीटर जो कि यहाँ पे दिया गया है, वैसे बत्तीस सौ सोलह किलोमीटर, बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर होता है। और फिर ये उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर होता है, जो कि इस साइड से लेकर के गुजरात से उधर तक इसे बत्तीस उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर होता है, जो कि यहाँ अप्रॉक्स में उनतीस सौ दिया गया है। उसके बाद इंडिया में बहुत ही वैरायटी ऑफ क्लाइमेट मिलते हैं, वेजिटेशन भी है और वाइल्ड लाइफ भी है। मतलब वाइल्ड लाइफ मतलब होता है कि जंगली जीव, और क्लाइमेट मौसम समझते हैं आप। और यहाँ पे तरह तरह के प्लांट्स भी मिलते हैं। और लगभग इसका पॉपुलेशन एक सौ बीस करोड़ यहाँ पे दिया गया है, जो कि लगभग एक सौ पच्चीस करोड़ पार कर चुका है अब, जिसे मोदी जी बार बार कहते हैं। और फिर यहाँ पे दुनिया का दूसरा सबसे पॉपुलस कंट्री है अपना देश। चाइना सबसे ज़्यादा है पॉपुलेशन में। पॉपुलेशन मतलब होता है जनसंख्या, तो जनसंख्या में चाइना सबसे ज़्यादा है, उसके बाद अपना देश का नाम आता है। यहाँ पे do you know में कुछ दिया हुआ है जब हम लोग स्टैंडर्ड मेरिडियन की का पढ़ाई पढ़ रहे थे तो उसमें हम लोगों ने देखा था कि कुछ ऐसे कंट्रीज हैं जो अगर बड़े हैं तो अपने आप के देश के टाइम जोन को दो तीन पार्ट में बांट लिए हैं या उससे भी ज़्यादा में। जैसे कि इंडिया के पास है तो इंडिया के पास एक ही टाइम जोन है जो कि पूरे देश पे लागू होता है, लेकिन यू एस ए कनाडा के पास आप देख सकते हैं सेवन या सिक्स टाइम जोन्स हैं। और एक क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है कि रसिया इसके पास कितना है, जो कि हम लोगों ने दूसरे चैप्टर में पढ़ा था। तो आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है, देखते हैं कितने लोग दे पाते हैं। लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड वाले चैप्टर में ही हम लोगों ने पढ़ा था ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बारे में, जो कि twenty three and half degree मतलब कि twenty three and thirty minute north से पास करता है। तो इंडिया नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में है, उसमें ही मैंने बता दिया था। और इंडिया के बीचों बीच से इस इमेज को देखिए, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है, जो कि इंडिया को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। ऊपर वाला ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर वाला हो गया और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से नीचे वाला पार्ट है। उसके बाद अगर लॉन्गिट्यूड की हम लोग बात करें तो India sixty six degree seven minute east longitude से लेकर के ninety seven degree twenty five minute east longitude तक, ये आपको समझ में आ जाएगा लॉन्गिट्यूड से जब आप लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड चैप्टर देखेंगे, चैप्टर टू है, ऊपर आई पे देख सकते हैं क्लिक करके। तो यहाँ तक ये फैला हुआ है और जिसका लगभग डिफरेंस उनतीस डिग्री होता है। और एक लॉन्गिट्यूड को पास करने में सूरज को चार मिनट लगता है, जिसकी वजह से हम लोगों ने कैलकुलेट वहाँ किया था कि दो घंटे लगभग सूरज अपने भारत के ऊपर रहता है और इस साइड से उस साइड जाने में उसे दो घंटे लग जाते हैं। उसके बाद लैटिट्यूड की बात करें तो eight degree four minute north latitude से लेकर के thirty seven degree six minute latitude तक इंडिया का कंटेक्स्ट का एक्सटेंट है और ये भी लगभग उनतीस डिग्री के आसपास होता है। और ये जो लाइन दिख रहा है इसे स्टैंडर्ड मेरिडियन इंडिया को ले लिया गया है, जिसके बारे में हम लोगों ने उसी चैप्टर में पढ़ा था। Eighty two and half degree या कहिए कि eighty two and thirty minute east latitude पे ये लिया गया है और इसी से टाइम डिसाइड किया जाता है, जिसकी वजह से कि दो घंटे पहले सूरज निकल जाता है अरुणाचल प्रदेश में और दो घंटे बाद पहुंचता है गुजरात में। तो टू आवर्स का टाइम डिफरेंस यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। इस मैप में हम लोग देख सकते हैं अपने देश के पड़ोसी देशों के बारे में। अब जैसे कि पश्चिम में देख सकते हैं ये पाकिस्तान है, ये अफगानिस्तान है और ये भी बाउंड्री इसका इंडिया से टच करता है। तो सात ऐसे देश हैं जिसके बाउंड्री इंडिया से टच करते हैं। एक पाकिस्तान, एक अफगानिस्तान हो गया, ये चाइना हो गया, ये नेपाल हो गया, ये भूटान हो गया और ये बांग्लादेश हो गया, इधर म्यांमार हो गया, ठीक है। तो इनके बाउंड्रीज फिजिकली अपने देश से टच करते हैं। फिर नीचे में जाइएगा तो ये श्रीलंका आप देख सकते हैं, लेकिन इसके फिजिकली टच नहीं करते हैं, थोड़ा सा बीच में एक स्ट्रेट आता है। तो स्ट्रेट के बारे में भी हम लोग ने पहले पढ़ लिया था। तो पाल्क स्ट्रेट है इन दोनों के, इंडिया और श्रीलंका के बीच में, जो कि इन दोनों को अलग करता है, ठीक है। तो ये भी एक नेबरिंग कंट्री है। और एक मालदीव नाम का इधर ये देश है, ठीक है, मालदीव्स, जो कि बहुत छोटा कंट्री है, वो भी अपने देश का पड़ोसी देश है। अब देखिए, मान लीजिए पूरे इंडिया का एक प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए तो क्या वो पूरे राज्य के हर कोने को समझ लेगा, जान लेगा, या मतलब वहाँ तक एडमिनिस्ट्रेशन कर पाएगा? ऐसा मुमकिन नहीं हो पाएगा। इसलिए अपने देश को उनतीस राज्यों में बांटा गया है। इस किताब में तो अट्ठाईस दिया गया है, लेकिन अब एक बढ़ गया है और अंतिम राज्य जो है वो तेलंगाना बनाया गया था, इसे आंध्र प्रदेश को कट करके ऐसे। और फिर ये उनतीस राज्य को फिर डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड किया गया है और हर राज्य के एक मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, ऐसे है। तो उसके बाद सेवन यूनियन टेरिटोरीज भी बनाए गए हैं। यूनियन टेरिटोरीज उसे कहते हैं जो कि केंद्र सरकार के अंडर में डायरेक्ट काम करते हैं। अब जैसे कोई ऐसा छोटा एरिया हो जहाँ पे जिसे एक पूरा राज्य का दर्जा ना दिया जा सके, तो उसे केंद्र सरकार के अंदर में दे दिया गया है। सात ऐसे हैं जिसमें से दिल्ली भी है, तो दिल्ली के भी सी एम ऐसे होते हैं। तो ये सब पॉलिटिक्स में हम लोग पढ़ेंगे। तो एक चीज़ नोट करने वाली है कि हरियाणा और पंजाब, इन दोनों का जो स्टेट का कैपिटल है वो चंडीगढ़ ही है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि इन दोनों स्टेट का अपना अपना हर स्टेट का कैपिटल होता है, लेकिन इन दोनों स्टेट का कैपिटल चंडीगढ़ ही है। कल डिविजन्स पढ़ने से पहले ये दो वर्ड्स हम लोग समझ लें। एलुवियल डिपॉजिट्स जो होता है, जैसे कि मैंने पिछले चैप्टर में बताया था कि ऊपर से पहाड़ से पानी चलता है और वो रिवर का फॉर्म हो जाता है लास्ट में जाते जाते। तो ये ऊपर से पहाड़ जो है, पहाड़ को काटते काटते कंकड़, मिट्टी, पत्थर ये सब ले करके ऊपर से आती हैं और ये धीमे धीमे नीचे ले जाकर प्लेन्स में डिपॉजिट्स कर देती हैं, मतलब प्लेन्स को भर देती हैं। तो इस तरीके से ये इसी को एलुवियल, और जो सॉइल जो होता है उसे एलुवियल सॉइल होता है वो, इसलिए उसे एलुवियल डिपॉजिट्स कहा जाता है। उसी तरीके से ट्रिब्यूटरी, अब देखिए कि मेन रिवर गंगा है और इसमें बहुत से रिवर आ करके मिलती है, इसमें इसको देखिए। तो ये जो रिवर से बाद में अपना वाटर आकर के गंगा को डोनेट करती हैं, इन रिवर्स को ट्रिब्यूटरीज कहा जाता है। जैसे कि यमुना रिवर है, ये भी एक ट्रिब्यूटरीज है गंगा रिवर के। अपने देश के फिजिकल डिविजन्स की अगर बात करें तो ये देखिए ऊपर वाले ने कितना अनोखा इसे बनाया है इस देश को। जैसे कि देख सकते हैं आप, सबसे ऊपर में हिमालयन रेंज है जो कि प्रोटेक्शन का एक काम करता है कि उस पर साइड से मान लीजिए चाइना है तो अटैक करने में थोड़ा मुश्किल होता है, ये एक अच्छा प्रोटेक्शन है। दूसरा बात और भी है, जैसे कि उधर से ठंडी हवा चलती है तो उसे हिमालय रेंज रोकने का काम करता है, इससे बहुत ही बेनिफिट होता है। और फिर हिमालयन रेंज को देख सकते हैं तीन पार्ट में पैरेलल तरीके से बांटा जाता है। अब देखिए इस मैप को, ऊपर वाला पार्ट जो कि सबसे हाइट है, ऊंचा भी है, और इसी में आप माउंट एवरेस्ट का नाम सुने होंगे, इसी में आता है। तो इसे ग्रेटर हिमालय या हिमाद्री कहा जाता है, जो कि नॉर्थर्न मोस्ट है, मतलब कि सबसे उत्तरी पार्ट वाला है। फिर बीच वाले पार्ट को मिडिल हिमालय या हिमाचल कहा जाता है। ये थोड़ा मिडिल मिडिल हाइट के हैं, जैसे कि मैंने हिल के बारे में बताया था जो कि मिडिल हाइट होते हैं। तो इसमें हिल स्टेशंस भी हैं। हिल स्टेशंस मतलब कि वहाँ पे लोग जाते हैं, रुकते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं या कुछ करते हैं, तो रुकने का साधन ये सब है। उसके बाद सबसे जिसे साउथ ऑफ हिमाद्री, और हिमाद्री के ये साउथ में मौजूद है, ठीक है, हिमाचल, जिसे मिडिल हिमालय भी कहा जाता है। ये सब नाम याद कर लीजिए। और शिवालिक रेंज जो कि सबसे साउथ में है, मतलब कि नॉर्थ से अब देख लीजिए सबसे साउथ में, सबसे इधर वाला जो ये पार्ट है इसे शिवालिक रेंज कहा जाता है या शिवालिक कहा जाता है। अब ये तो ऊंचा वाला पार्ट हो गया, माउंटेन हो गया। अब माउंटेन से पानी निकलेगा जिससे कि रिवर्स बनेगा, और यही रिवर्स बनते हैं, जैसे कि ये देख सकते हैं ब्रह्मपुत्र है, ये गंगा और ये इंडस रिवर है। तो ये तीनों रिवर्स निकलते हैं ऊपर से और ये ही डिपॉजिट्स करते हैं, ठीक है, एलुवियल सॉइल जो कि बहुत ही फर्टाइल होता है। और इससे ये जो है इस जो नॉर्थ से हिमालय से साउथर्न पार्ट वाला है ये पार्ट, ये सभी प्लेन्स बन गए हैं। ये सभी खेती के लिए बहुत ही उपजाऊ होते हैं, तो इसलिए यहाँ पे बहुत आसानी से खेती भी होती है और भी पॉजिटिव्स हैं। तो इसलिए यहाँ पे बहुत से लोग पॉपुलेशन रहना, जनसंख्या रहना पसंद करता है, और इसीलिए बिहार, उत्तर प्रदेश ये सब का जनसंख्या बहुत ज़्यादा भी है। अगर पश्चिमी बात करें तो पश्चिम में यहाँ देख सकते हैं राजस्थान का पश्चिमी पार्ट, यहाँ पे ग्रेट इंडियन डिजर्ट, जिसे सिर्फ डिजर्ट भी कहा जाता है, तो ये डिजर्ट पाए जाते हैं। ये बहुत ही हॉट और सैंडी सैंड की तरह होते हैं, बालुई, और इधर बहुत ही कम वेजिटेशन पाए जाते हैं, हार्श क्लाइमेट होता है, यहाँ रहना थोड़ा कम, इसलिए इधर पॉपुलेशन बहुत कम होता है। अगर नॉर्थर्न प्लेन से थोड़ा और साउथ बढ़ें, मतलब इस रीजन में, तो यहाँ पे एक ट्रायंगुलर शेप का, मतलब कि ट्रायंगल की तरह है, पेनिनसुला प्लेट्यू पाया जाता है। पेनिनसुला तो वर्ड मैंने समझा ही दिया, और प्लेट्यू पिछले चैप्टर में मैंने बताया था। तो प्लेट्यू पाया जाता है, मतलब यहाँ पे हाई लैंड्स यहाँ से शुरू हो जाते हैं, ऊबड़ खाबड़ लैंड्स होते हैं, कहीं हिल हो जाएंगे। इसके पश्चिमी वाला पार्ट यहाँ देखिए अरवली हिल्स पाए जाते हैं। फिर यहाँ देखिए विंध्याज एंड सतपुराज रेंज पाए जाते हैं। और इन ये जैसे कि ऊंचा वाला इलाका हो गया सतपुराज और विंध्याज, तो इनमें से फिर पानी निकलते हैं। तो इन्हें ये सब नर्मदा और तापी रिवर बन करके वेस्ट वार्ड में, मतलब पश्चिमी पार्ट की तरफ बढ़ते हैं, और ये आगे बढ़ते बढ़ते अरबियन सी में जाकर गिर जाते हैं। तो ये टू रिवर्स हैं इंडिया के जो कि पूर्व से पश्चिम की तरफ फ्लो करते हैं, और सभी रिवर्स पश्चिम से पूर्व की तरफ या दूसरे रास्ते में फ्लो करते हैं। अब इस प्लेट्यू से और आगे बढ़े तो ये जो पश्चिमी पार्ट पे यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स मिलते हैं। तो वेस्टर्न घाट से थोड़े कम हाइट्स के होते हैं, प्लेट्यू हिल से भी कम होते हैं, और ये वेस्टर्न घाट्स जो हैं ये रेगुलर है, मतलब कि पूरी तरीके से ऊपर से लेकर के यहाँ तक पूरे हैं, जिन्हें सहा सह्याद्रीज भी कहा जाता है। और फिर इस साइड अगर देखें प्लेटू के तो इधर ईस्टर्न घाट्स, देखिए ईस्ट में है इसलिए इसे ईस्टर्न घाट, और वो वेस्ट में है इसलिए वैसे वेस्टर्न घाट्स कहा जाता है। तो ये ईस्टर्न घाट्स हैं। तो ईस्टर्न घाट्स में कहीं टूटा हुआ, मतलब कि कहीं कम है, कहीं मतलब हाइट ज़्यादा है, इस तरीके से भी है। और दूसरी बात कि वेस्टर्न घाट्स ज़्यादा हाइट के हैं ईस्टर्न घाट्स की तुलना में, तो वेस्टर्न से ईस्टर्न की तरफ एक लेवल हो जाता है। और वेस्टर्न घाट से जो पानी जो ये सब आइस ये सब पिघलते हैं, तो इन यही इधर से रिवर बन करके साउथ ईस्टर्न घाट्स की तरफ बहते हैं। और इन्हीं रिवर्स में आप कृष्ण, कावेरी, नर्मदा, ये सब रिवर्स इधर से फ्लो करते हैं। और ये ये प्लेट्यू रीजन हो गया, ये आपका रिच इन मिनरल्स होता है, मिनरल्स बहुत ज़्यादा, जैसे आप सुने होंगे कोल, आयरन और ये सब निकलते हैं। उसके बाद जो ये घाट्स हो गए, इसके बगल में फिर जो पानी है सी के, जिसकी वजह से मिट्टी दह गए हैं, मतलब कि कम हो गए हैं, तो इससे वजह से यहाँ पे प्लेन्स आपको मिलेंगे। तो वेस्टर्न प्लेन्स भी मिलेंगे और फिर ईस्टर्न प्लेन्स भी मिलेंगे। वैसे वेस्टर्न कोस्टल प्लेन, इसे कोस्टल प्लेन कहा जाता है क्योंकि कोस्ट लाइन पे सी से मिला हुआ है। तो ये कोस्टल प्लेन्स, वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स थोड़े नैरो हैं, मतलब पतले हैं, लेकिन ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स थोड़े ज़्यादा चौड़े हैं। और भी जो रिवर्स जो गिरते हैं ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स से होते हुए बे ऑफ बंगाल में, वो डेल्टाज का निर्माण करते हैं। अब जानिए कि डेल्टाज किसे कहते हैं। देखिए डेल्टा जो होते हैं, वाटर रिवर्स ऊपर से जो भी कंकड़ पत्थर ये सब मिट्टी लेकर जाते हैं, उसे रिवर से जब ओशियंस में गिरेंगे तो डिपॉजिट्स कर देंगे, तो उन डिपॉजिट्स से ओशियंस भरते हैं, मतलब कि रिवर्स के मुंह पे, और वो ट्रायंगुलर शेप में भर जाते हैं, एक प्लेन्स की तरह निर्माण कर देते हैं वहाँ पे, तो इसी को डेल्टास बोला जाता है। तो दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा है, और सुंदरबन डेल्टा गंगा ब्रह्मपुत्र रिवर दोनों मिलकर के जब ये बांग्लादेश के से होते हुए जाते हैं तो वहाँ पे बनाता है। तो ये सुंदरबन डेल्टा याद रखिएगा। निकोबार और लक्षद्वीप दो ये आइलैंड्स हैं जो कि अपने देश के कब्जे में है, मतलब कि इंडिया का ही वे पार्ट हैं। और लक्षद्वीप और अंडमान या निकोबार, ये दोनों, ये लक्षद्वीप का आप देख सकते हैं कि अरबियन सी में है, ठीक है, और अंडमान और निकोबार बे ऑफ बंगाल में है। यहाँ पे बहुत कम लोग रहते हैं, लेकिन प्लांट्स और एनिमल्स बहुत ज़्यादा हैं। उसके बाद एक बार एक सुनामी आई थी, सुनामी उसे कहा जाता है कि मान लीजिए ओशियन में भूकंप आ गया, तो जिसकी वजह से पानी हिलने लगता है और ये बहुत ऊंचा उठ करके चलता है। तो इससे वजह से क्या हुआ था कि अंडमान निकोबार में कुछ आइलैंड्स थे जो दब गए थे पृथ्वी के अंदर में, वो ख़त्म ही हो गए, उस पर जो भी लाइफ था वो लगभग लगभग ख़त्म हो गया।
लक्षद्वीप आइलैंड को कोरल आइलैंड भी कहा जाता है। अब आइए कोरल आइलैंड क्यों कहा जाता है, तो देखिए पोलिप्स नाम के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं जो कि मेराइन होते हैं। मेराइन उसे कहा, उस ऑर्गेनिज्म को कहा जाता है जो कि सी में अपना लाइफ जीते हैं। तो ये लोग जब मर जाते हैं तो इसके स्केलेटन्स, स्केलेटन्स मतलब हड्डियाँ जो इनकी बच जाती हैं, ये डिपॉजिट्स हो जाते हैं। अब जैसे कि कोई छोड़ नीचे आइलैंड है तो उसके ऊपर से डिपॉजिट्स हो जाते हैं और फिर यही कोरल्स कहलाते हैं, ठीक है। तो ये जो लक्षद्वीप बना हुआ है ये कोरल्स से बना हुआ है और जैसे कि लिविंग पोलिप्स मर गए तो फिर उसके ऊपर भी और पोलिप्स आए, इस तरीके से बनते बनते ये एक आइलैंड का निर्माण हो गया है। तो इस तरीके से इधर इसे कोरल्स आइलैंड भी कहा जाता है। तो आइए अब एक्सरसाइज करते हैं। पहला क्वेश्चन है name the major physical divisions of India. तो फिजिकल डिविजन्स ऑफ इंडिया है जो आप लिख सकते हैं, माउंटेन्स भी है, प्लेन्स भी है, प्लेट्यू भी है, इसके बाद और ये डिजर्ट्स भी हैं, तो ये सब आप लिख सकते हैं। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि India shares its land boundaries with seven countries, name them. तो सातों कंट्री का नाम मैंने बताया ही, तो ये आप लिख दीजिएगा। पाकिस्तान हो जाएगा, बांग्लादेश हो जाएगा, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, म्यांमार, ये सब हो जाएंगे आपको। उसके बाद है कि which two major and rivers fall into the Arabian Sea. तो मैंने बताया ये तापी और नर्मदा, ये दोनों रिवर्स पश्चिम की तरफ बढ़ते हैं और अरबियन सी में जाकर के गिरते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि name the delta formed by the Brahmaputra. तो ये दो सुंदरबन डेल्टा मैंने बताया ही। उसके बाद है कि how many states and union territories are there in India, which states have common capital. तो स्टेट्स हैं twenty nine and union territories हैं सेवन। उसके बाद किस दो स्टेट का कॉमन कैपिटल है, तो मैंने बताया कि चंडीगढ़ हरियाणा और और पंजाब का कैपिटल है, दोनों का एक साथ है। उसके बाद है कि what why do large number of people live in northern plains. तो मैंने बताया कि प्लेन्स में कल्टीवेशन आसान होता है, मतलब एग्रीकल्चर वहाँ पे, और एलुवियल सॉइल होते हैं, आसानी से फूड ये सब मिल जाता है, ये सब कारण आप लिख दीजिएगा। उसके बाद पूछता है कि why is Lakshadweep known as coral island. तो मैंने अभी बताया कि कोरल आइलैंड क्यों कहा जाता है, इस क्योंकि कोरल्स ऑफ पोलिप्स एनिमल्स के बने हुए हैं ये सब आइलैंड्स, इसलिए कोरल आइलैंड इन्हें कहा जाता है। उसके बाद है कि the southern most Himalayas are known as, southern को क्या कहते हैं, शिवालिक। उसके बाद Sahyadri is also known as the Western Ghat. उसके बाद आपका Palk Strait lies between the India और श्रीलंका के बीच में यह है। Indian island in the Arabian Sea are known as, तो अरबियन सी में इंडियन आइलैंड जो है वो कौन सा है, तो लक्षद्वीप है। और बे ऑफ बंगाल में कौन है, तो अंडमान एंड निकोबार आपका हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। उसके बाद the oldest mountain range in India, तो सबसे पुराना माउंटेन रेंज देखिए अरवली हिल्स जो है यही सबसे पुराना माउंटेन रेंज है। आगे पढ़िएगा इसका कारण क्या है, तो जब भूकंप के बारे में हम लोग पढ़ेंगे तब समझ लेंगे, बस याद रखिएगा Aravalli hills. India has an area of about three point two eight million square kilometre, ठीक है।
मिलियन स्क्वायर ये लिखिएगा। उसके बाद the greater Himalaya are also known as the Himadri उसे कहा जाता है। लार्जेस्ट स्टेट इन इंडिया, मैंने बताया ना, भूल गया, लार्जेस्ट स्टेट जो है राजस्थान है और स्मॉलेस्ट स्टेट अपने देश का गोवा है, ये याद रखिएगा। एरिया के माध्यम से, ठीक है, एरिया के अनुसार ये लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट है, पॉपुलेशन के अनुसार कोई और भी है। The river Narmada falls into the Narmada तो आपको पता ही है, अरबियन सी। उसके बाद लाटिट्यूड हाफ, तो इंडिया को दो भाग में कौन कर देता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। यहाँ पे ये मैप्स स्केल दिया हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग करने की कोशिश करें। इस तरीके से आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया। ये जो मेरे द्वारा हाईलाइट पीडीएफ है, इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, फिर उसे प्रिंट भी कराकर हार्ड कॉपी बनवा कर पढ़ सकते हैं।